थंबनेल से आप सभी को पता चल गया होगा कि इसमें आपको, मैं इसमें कुछ डिटेल ऐसा बताने वाला हूँ साथ ताकि आप सभी को यूनिक लगे। मैं इसमें आपको बताऊंगा कि आपका अगर आधार कार्ड अगर बन चुका है, ठीक है, अगर आपका आधार बन चुका है और आपका आधार कार्ड खो गया है तो क्या करेंगे। जैसे मान लीजिए आपका आधार कार्ड बना चुके हैं या आप आधार कार्ड बनवाए थे पहले, लेकिन आपको पता नहीं है कि आधार कार्ड बना है कि नहीं बना है, आपके पास उससे रिलेटेड कोई मतलब आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं अवेलेबल है। और आपका कोई, कई लोग का ऐसा होता है कि आधार कार्ड तो उनका बन जाता है, आधार कार्ड जैसे रहता भी उनके पास, लेकिन क्या होता है कि आधार कार्ड भुला जाता है, खो जाता है या टूट जाता है, तो आप कहीं फेंक भुला जाता है तो आपके पास आधार नंबर भी अवेलेबल नहीं होता है। तो आप केवल अपने नाम से कैसे निकाल पाएंगे अपने आधार नंबर, और आधार नंबर निकालने के बाद अपना पीवीसी आधार कार्ड प्रिंट करा के आप, आप अपने घर पे पोर्ट्रेट आधार कार्ड मंगा सकते हैं। तो पीवीसी आधार कार्ड प्रिंट करने के लिए केवल आधार नंबर से मैं स्पेशल वीडियो पहले ही बना दिया हूँ। आपको अगर पीवीसी आधार कार्ड अगर टूट गया है, खो गया है, अगर आपके पास आधार नंबर है तो आप घर बैठे आपको आधार कार्ड मंगवाने के लिए आपको मात्र पचास रुपया कट करना होगा अकाउंट से, और पचास रुपये में आप घर बैठे आप अपने घर पर पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आधार कार्ड को मंगा सकते हैं। आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर में लिंक हो आधार कार्ड में या नहीं हो, उससे कोई फ़र्क उसमें नहीं पड़ता, आप पीवीसी आधार कार्ड घर पे मंगा सकते हैं। तो मैं इसमें आपको बताने वाला हूँ कि आपका अगर आधार कार्ड खो गया है, आपके पास आधार नंबर भी नहीं है, तो आप आधार नंबर को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। इसमें मैं दो तरीका बताने वाला हूँ। जिस तरीका से मैं इसमें बताऊँगा आप बिल्कुल आसान तरीका से यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो उसके लिए चैनल को पहले सब्सक्राइब करके रखिए, इसका नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहेगा। और जो भी चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने जितने भी फ्रेंड होंगे सभी को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको इस वाले वेबसाइट पर चले आना है, जैसा कि लिंक मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, U I D A I dot G O V dot in. इस वाले वेबसाइट पर चले आना है। इसका लिंक मैं आपको वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यहाँ पर आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक लिखा हुआ है, जैसा कि मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है रिट्राइव लॉस्ट या फॉरगेटन ई I D या यू आई डी. कहने का मतलब है कि अगर आपका आधार कार्ड जो है भुला गया है या खो गया है तो आप कैसे यहाँ पर आप प्राप्त कर सकते हैं आधार नंबर को। आपके पास कुछ भी डिटेल अवेलेबल नहीं हो फिर भी आप केवल नाम से पता कर सकते हैं। तो चलिए इस पर ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे ही ओपन करोगे तो आपको पेज कुछ ऐसा देखने को मिलेगा।
पेज आपका इस तरह से ओपन हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है पेज इस तरह से। यहाँ पर अगर आपको आधार नंबर चाहिए तो यहाँ पर आधार वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। अगर इनरोलमेंट आईडी नंबर चाहिए तो इस वाले सेक्शन पर आपको क्लिक करना होगा। तो आपको सबसे बेटर है कि आप आधार नंबर ही मंगा लीजिए। आधार नंबर से आपको बहुत सारे वर्क हो सकता है। उसके लिए आपको क्या करना है कि इस वाले सेक्शन पर इस तरह से क्लिक करना है। यहाँ पर इंटर नेम यानी कि जो आपका आधार कार्ड में नाम होगा वही नाम यहाँ पर टाइप करना है। मीनिंग सही होना चाहिए, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपको क्या करना है कि एक मोबाइल नंबर डाल लेना है यहाँ पर जो आपने आधार कार्ड में दिया है, या ईमेल आईडी, दोनों में से कोई एक डालना है, या तो मोबाइल नंबर या तो ईमेल आईडी, दोनों में से कोई एक डालना है। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा डाल लेना है। ये वाला जो कैप्चा है इस वाले बॉक्स में यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। एक बात ध्यान दें कि यहाँ पर उन्हीं का यहाँ पर आधार नंबर पता चल पाएगा जो जिनका खो गया है, उनका मोबाइल नंबर आधार कार्ड में लिंक होगा तभी उनको पता चल सकता है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर सारा डिटेल मैं यहाँ पर डिटेल फिल करने के बाद आपको शो कर देता हूँ कि कैसे आपको पता करना है। तो पहले मैं यहाँ पर डिटेल फिल कर लेता हूँ। जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैं अपना यहाँ पर नाम, मोबाइल नंबर और यहाँ पर कैप्चा ये वाला फिल कर लिया हूँ। इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मेरा कैप्चा गलत हो चुका है, मैं यहाँ पर कैप्चा दोबारा से फिल कर लेता हूँ। जैसा कि मेरा यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, ओटीपी को मैं यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ओटीपी फिल कर लेता हूँ। ओटीपी को आप जैसे ही फिल करोगे तो यहाँ पर जो ये वाला है सबमिट का सेक्शन है, ये आपको ब्लू कलर इस तरह से हो जाएगा और ब्लू तरह से हो जाएगा तो आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप सबमिट जैसे ही करोगे तो आपको ये वाला पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है आधार का लास्ट डिजिट, यहाँ नंबर दिखाया गया है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि योर आधार नंबर इतना है is sent to your register mobile number, यानी कि जो आपका रजिस्टर है मोबाइल नंबर, जो आपने उस वहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप किया था, जिस वाले मोबाइल पर ओटीपी आया था, आपको वहाँ पर एक ओटीपी जाएगा, मैसेज जाएगा और आपके आधार कार्ड जो नंबर होगा ना, वो नंबर आपको मैसेज के माध्यम से मिल जाएगा, आधार नंबर। तो इस तरह से आप पहला अपडेट से आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं अपने आधार कार्ड नंबर को। यानी कि आधार कार्ड आपका खो गया हो तो आप पहला मेथड ये है, इसे आप पहला मेथड से प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड मैं समझाने वाला हूँ, आप दूसरा मेथड ध्यान से देखेंगे। दूसरा मेथड ये कि दूसरा मेथड के लिए आपको क्या करना है कि आना है यहाँ पर इसका ऑफिशियल पेज पर आपको चले जाना है।
डैशबोर्ड में।
जैसे कि ऑफिशियल पेज ये वाला है, यहाँ पर इस तरह से आपको दिखाया जा रहा है। इसको क्या करना है कि आपको यहाँ से कॉन्टैक्ट करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट एंड सपोर्ट, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर आ, कुछ डिटेल दिखाया जाए। यहाँ पर लिखा है कॉन्टैक्ट सपोर्ट में यहाँ पर दो नंबर, दो यहाँ पर एक नंबर दिया गया है वन नाइन फोर सेवन।
और यहाँ पर हेल्प डेस्क दिया गया है आपको आधार कार्ड का, मतलब जो मेल आईडी है उसको दिया गया है। आपका अगर आधार कार्ड खो गया है, अगर आपका डिटेल नहीं मिल रहा है, आपके पास कुछ अवेलेबल नहीं है, तो जो कैंडिडेट का बुलाया हुआ है उसी कैंडिडेट को क्या करना होगा, किसी भी मोबाइल नंबर से आपको इस नंबर पर फ़ोन कर देना है। यानी कि जो नंबर आपको दिखाया जा रहा है उसी नंबर पर आपको फ़ोन करना है। जो यहाँ पर ये नंबर दिया गया है इस नंबर पर आप फ़ोन करेंगे, जो आपसे डिटेल पूछा जाएगा वो डिटेल को केवल सही सही डिटेल आपको बताना है और वहाँ से आपको आधार नंबर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आधार नंबर जैसे ही मिल जाए तो आप अपना आधार नंबर को यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं और साथ में अपना आधार कार्ड को घर पे प्रिंट कराकर मंगा सकते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान दें कि यहाँ पर जो ये टोल फ्री नंबर है तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर हो अथवा नहीं हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपका रजिस्टर है तो भी ठीक है, अगर रजिस्टर नहीं है तो आपको ये वाला मेथड को अपनाना होगा। आपको रजिस्टर होगा तो आपको जो मैं वो वाला मेथड पहले वाला मेथड बताया उस वाले मेथड को आप यूज़ करके आप अपना आधार नंबर मंगा सकते हैं। अगर आपके पास रजिस्टर नहीं है तो आपको ये वाला मेथड अपनाना होगा। तो यही थी दो अपडेट। यही अपडेट के माध्यम से आप अपना आधार नंबर को प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।